हेलो मेरे प्यारे विद्यार्थियों, कैसे हैं आप लोग? होप आप सब बढ़िया होंगे बच्चों, मैं भी एकदम बढ़िया हूं। तो आज बच्चों हम एक इंपॉर्टेंट मुद्दे पे बात करने आए हैं क्योंकि एग्जाम्स करीब आ रहे हैं मई 2024 के। न्यू सिलेबस का पहला एग्जाम होने जा रहा है एंड I know आप लोगों की क्लासेस जो है वो अब तक खत्म हो गई होगी या खत्म होने वाली होंगी सभी की ऑलमोस्ट, जो बोथ ग्रुप कर रहे हैं उनकी भी। तो स्टार्ट करते हैं कि corporate and other laws की जो रिवीजन स्ट्रेटेजी होने वाली है वो किस तरह से होने वाली है। अगर हम बात करते हैं बेटा सबसे पहले कॉर्पोरेट लॉ की, जो आपका 70 मार्क्स का है, जिसमें कंपनीज एक्ट 2013 और एलएलपी एक्ट 2008 आपके सिलेबस में है। कंपनीज एक्ट 2013 के अंदर आपके 11 चैप्टर्स हैं, ठीक है, और एलएलपी एक्ट एक ही चैप्टर है, उसके अंदर अलग से कोई यूनिट्स या चैप्टर आपके पास नहीं है। फिर आता है मेरे बच्चा अदर लॉस, जो 30 मार्क्स का होता है, जिसमें हमें जनरल क्लॉजेज एक्ट पढ़ना है, इंटरप्रिटेशन ऑफ स्टैट्यूट्स पढ़ना है और फॉरेन एक्सचेंज मैनेजमेंट एक्ट पढ़ना है। इन तीनों को मिलाकर हमारे पास 30 मार्क्स का जो एग्जाम में पूछा जाएगा। सबसे ज्यादा टाइम जो बेटा आपको रिवीजन करने में लगेगा वो इस पोर्शन पे लगेगा फॉर श्योर, कंपनीज एक्ट 2013 पे, क्योंकि मार्क्स भले ही उतने नहीं है बट सिलेबस एक्चुअली में बहुत ज्यादा वास्ट है और जो इंस्टीट्यूट एग्जाम में पूछता है केस बेस्ड स्टडी बनाकर, वो एक एक पॉइंट को मल्टीपल पॉइंट्स को कनेक्ट करके पूछता है, है ना। और यहां पर अगर मैं इसकी बात करता हूं तो इधर थोड़ा सा आपको लर्निंग पार्ट, जी हां, थोड़ा सा रट्टाफिकेशन ज्यादा करना पड़ता है, because यहां पर टेक्निकल लैंग्वेज ज्यादा यूज्ड है और मोस्टली यहां पर इंटरप्रिटेशन ऑफ स्टैट्यूट में कोई केस बेस्ड स्टडी नहीं, डायरेक्ट क्वेश्चंस पूछ लिए जाते हैं। तो अगर आपको 4 टू 5 पॉइंट्स हर रूल के लर्न होते हैं तो आप इजीली उसमें मार्क्स स्कोर कर जाएंगे। तो यस, यहां पर आपको लर्निंग थोड़े सा, मेमोराइज पार्ट थोड़ा सा ज्यादा करना पड़ेगा, ठीक है। अब बात करते हैं सर मई 2024 में एग्जाम है, एग्जाम डिले होंगे नहीं होंगे वो अभी तक कोई भी क्लैरिफिकेशन नहीं है, है ना। तो हम तो मई 24 के हिसाब से तैयारी कर रहे हैं और हमारा जो आ, क्या कहते हैं टारगेट होना चाहिए वो हमारा लॉ में 80 प्लस का टारगेट होना चाहिए। इससे कम का अगर आप टारगेट कर रहे हैं तो आप फेल होने की तैयारी कर रहे हैं। अगर हम 80 प्लस का टारगेट लेकर चलेंगे तो हम इजीली एग्जम्पशन स्कोर कर लेंगे। अगर आप एग्जम्पशन का टारगेट लेकर चलेंगे ना तो हो सकता है आप 40 मार्क्स के आसपास आकर लटक जाएं। तो रिस्क बिल्कुल नहीं लेना है, टाइम है, प्रॉपर गाइडेंस हम आपको देंगे, उस तरीके से आपको तैयारी करनी है। अरे सर वन शॉट कब आएंगे? सर वन शॉट आएंगे बेटा, उसका डिटेल्ड प्लानर आएगा, डिटेल्ड शेड्यूल आएगा, don't worry, वो हमने बोला है, हम उसको वन शॉट्स आपको प्रोवाइड करेंगे। अभी के लिए आप ये सुनिए कि नॉर्मली आपको लॉ के 3 रिवीजन करने हैं। सर इससे ज्यादा भी कर सकते हैं, हाँ। सर इससे कम भी कर सकते हैं, हाँ, बट एक एवरेज स्टूडेंट को लॉ को अच्छे से रिटेन करने में 3 रिवीजन की जरूरत पड़ेगी, जिसमें आपका फर्स्ट रिवीजन, सेकंड रिवीजन और थर्ड रिवीजन। फर्स्ट रिवीजन में आप 100% सिलेबस करेंगे। आप सेल्फ स्टडी जब कर रहे होंगे या जब आप, मैं बोलूं रिवीजन कर रहे होंगे, तो 100% सिलेबस में थे। आप ये मत सोचना ये चैप्टर छोड़ देता हूं, नहीं। फर्स्ट रिवीजन के टाइम हम ये नहीं सोचते हैं कि कौन सा चैप्टर छोड़ देंगे। फर्स्ट रिवीजन के टाइम क्योंकि क्लास में सब कुछ पढ़ाया गया है तो हम सब कुछ पढ़ेंगे। अगर आप फर्स्ट रिवीजन के टाइम में सेलेक्टिव स्टडी करना स्टार्ट कर देंगे तो अल्टीमेटली वो जो चैप्टर्स हैं वो आप कभी भी नहीं पढ़ पाओगे, ठीक है, ओके सर। फिर 100% सिलेबस, मैं मानता हूं कुछ चैप्टर्स में आप वीक होंगे, कोई डाउट नहीं है, कुछ चैप्टर्स में आप वीक होंगे, हो सकता है क्योंकि कोई चैप्टर का लेंथ इतना बड़ा है, कंटेंट इजी है, लेंथ बड़ा है, कंटेंट कम है लेकिन टेक्निकल थोड़ा ज्यादा है, ऐसा हो सकता है जिसकी वजह से आप किसी चैप्टर में वीक होंगे। उनको अभी इस स्टेज पर स्किप करने की मत सोचना। Devote more time on those chapters जिसमें आप वीक है, उसे थोड़ा टाइम देकर देखो, उसे थोड़ा सा पढ़कर देखो कि क्या वो हो पा रहा है, नहीं हो पा रहा है। क्योंकि लॉ के पेपर में हम जितना ज्यादा अटेम्प्ट करके आएंगे उतना ज्यादा बेटर हमारे लिए होने वाला है। और क्योंकि ये न्यू स्कीम है, क्योंकि न्यू स्कीम है तो बहुत सारा एक्सपेक्टेड है कि आपका जो क्वेश्चन है वो आईसीआई मॉड्यूल से उठकर आ सकता है। तो आईसीआई के जितने भी इलुस्ट्रेशंस दिए हुए हैं, आईसीआई के जितने भी टेस्ट योर नॉलेज दिए हुए हैं, वो आपको करने हैं। प्लस अगर आपके पास कोई क्वेश्चन बैंक है, हमने तो क्वेश्चन बैंक आपको दिया ही था PW का क्वेश्चन बैंक, या अगर आपके पास कोई और क्वेश्चन बैंक है वो आपको कवर कर लेना है। फर्स्ट रिवीजन में इतना कवरेज करना है। जब आप क्वेश्चंस को कर रहे होंगे तो आपको जो क्वेश्चंस डिफिकल्ट लगेंगे या जो क्वेश्चन आपको लग रहा है कि इंपॉर्टेंट है, उनको आप स्टार मार्क कर लेंगे। उनको आप क्या कर लेंगे, स्टार मार्क क्वेश्चंस। ये कब काम आएंगे बेटा? ये काम आएंगे आपके सेकंड रिवीजन में। जब आप सेकंड रिवीजन में जाएंगे तब आपको अपने नोट्स से रिवाइज करना है, जो आपने अपने हैंड रिटन नोट्स बनाए होंगे या जो आपके टीचर ने आपको नोट्स प्रोवाइड करे हैं। जैसे हमने अब आपको हर चैप्टर के typed hand written notes provide करे हैं, उन नोट्स से आपको थोरोली रिवाइज करना है। आपने जो यहां पर स्टार मार्क क्वेश्चन करे थे उन्हें एक बारी और सॉल्व करके देखना है, प्लस आपकी लेटेस्ट आरटीपी प्लस आपकी लेटेस्ट एमटीपी जो आएगी वो भी आपको सेकंड रिवीजन में सॉल्व कर लेनी है। उसके बाद लेकिन इस चीज का ध्यान रखना कि जब आपका फर्स्ट रिवीजन कंप्लीट हो जाएगा ना और सेकंड रिवीजन आप लॉ का स्टार्ट करने जा रहे होंगे, उसके बीच में एक पेपर लॉ का सॉल्व करके देखना टाइमर लगा के। इससे एक आपको टाइम मैनेजमेंट आ जाएगा एग्जाम के लिए।
और दूसरा आपको यह पता चलेगा कि फर्स्ट रिवीजन में आप कौन-कौन से चैप्टर्स में इंप्रूवमेंट की जरूरत है, कौन-कौन से आपके वीक एरियाज हैं। उन वीक एरियाज को जब आप आइडेंटिफाई कर लोगे तो वो वीक एरियाज जब हम यहां से रिवाइज कर रहे होंगे उसे इंप्रूव करने की कोशिश करेंगे बेटा। सेकंड रिवीजन में हम यहां से क्या करेंगे, उसे इंप्रूव करने की कोशिश करेंगे। एंड then जब हमारा सेकंड रिवीजन कंप्लीट हो जाएगा तब हम एक और लॉ का पेपर 100 मार्क्स का सॉल्व करेंगे 3 घंटे लगाकर। जी हां, 3 घंटे का टाइमर, 15 मिनट रीडिंग टाइम, 3 घंटे सॉल्विंग टाइम करके, और उस पेपर को सॉल्व करके ये देखेंगे क्या हमने इंप्रूवमेंट किया या इंप्रूवमेंट नहीं किया। अगर इंप्रूवमेंट हो रहा है वेरी वेरी गुड, बट यहां पर भी कुछ ना कुछ आपको कमियां पता चलेंगी। इन कमियों को आप थर्ड रिवीजन, जो कि हमारा बोलते हैं सुपर क्विक रिवीजन, क्या बोलते हैं, सुपर क्विक रिवीजन। कुछ लोग ये सुपर क्विक रिवीजन खुद से कर सकते हैं, बट सारे बच्चे क्योंकि एक जैसे नहीं होते, तो यहां पर बेटा आप टीचर के प्रोवाइड करे गए मैराथन की मदद ले सकते हो। हम भी आपको मैराथन प्रोवाइड करेंगे, तो उस मैराथन से आपको मदद मिल जाएगी और आप एक सुपर क्विक रिवीजन कर पाएंगे, जिसमें आपका थोड़ा सा ज्यादा टाइम आप कहां पर लगाएंगे, जो पेपर में आपने देखा था ना वीकनेस एरिया से, वो वाले उस पर आप थोड़ा ज्यादा टाइम लगाएंगे। ठीक है, आई होप आपको प्लान क्लियर होगा। First revision detailed revision, second revision it's not detailed, it's just a pure revision but improvement के साथ अपने मार्क्ड क्वेश्चंस को करना, एंड थर्ड रिवीजन में सुपर क्विक रिवीजन। और फिर और थर्ड रिवीजन ना इस तरह से होना चाहिए कि एग्जाम से एक दिन पहले आप 18 घंटे के अंदर पूरा corporate and other laws जितना भी आपने प्रिपेयर किया है वो रिवाइज कर सको। मैं मानता हूं कि सिलेबस बहुत ज्यादा वास्ट है और हर एक चीज को अपने दिमाग में रखना इज नेक्स्ट टू इम्पॉसिबल। हर चीज हम याद नहीं रख सकते word to word, line by line, बिल्कुल, लेकिन मैक्सिमम हम रिटेन करने की कोशिश करेंगे। और इसीलिए हमने जो आपको गूगल ड्राइव लिंक दिया था, मैंने उसके ऊपर आपके इंपॉर्टेंट सेक्शन नंबर्स की लिस्ट भी अपलोड कर दी है। मैंने क्यों अपलोड कर दी है? ताकि आप उस सेक्शंस पर ज्यादा टाइम डिवोट करो। मैं ये नहीं कह रहा कि सिर्फ वो सेक्शन कर जाओ तो भैया पास हो जाओगे, मैं ये कह रहा हूं कि आपको थोड़ी सी प्रायोरिटी पता चल जाएगी कि भैया दूसरे सेक्शंस को अगर कम टाइम भी दिया और इन सेक्शन को थोड़ा इंपॉर्टेंस दिया, क्योंकि उनके एग्जाम में आने के चांसेस बहुत ज्यादा होते हैं, इसीलिए आपको एक लिस्ट प्रोवाइड कर दिया। आप गूगल ड्राइव पे जाकर चेक कर लेना, आपको इंपॉर्टेंट फाइल्स के फोल्डर में वो लिस्ट मिल जाएगी। उस लिस्ट के हिसाब से मैंने उस लिस्ट में इंपॉर्टेंट तो दिए ही दिए हैं और साथ में जो मोस्ट इंपॉर्टेंट है वो भी अलग से आपको मार्क करके प्रोवाइड कर दिए हैं, तो उनको तो बिल्कुल भी मत छोड़ना, कुछ भी हो जाए वो सेक्शंस तो आपकी सारी टिप्स पे होने चाहिए। ठीक है, सो ऑल द बेस्ट, है ना।
अब हम मिलेंगे सीधा वन शॉट रिवीजन के सेशंस में, ठीक है। अगर आपको कुछ भी प्रॉब्लम आ रही है तो मुझे जरूर बताइएगा, है ना। I will take some doubt session और समथिंग सो दैट हम लोग एक लाइन पे आ जाए कि हम लोग आगे मई 24 में कैसे क्लियर करने वाले हैं। चलिए बाय बाय।